यहां पर हमारे पास आ चुक है एक स्पेशल बाकपक जबरानिक्स की तरफ से अद इसके अंदर आपको देखने मुलता है आपको बॉपक्स की दिखने मिलता है और जिस फ्कशन सबसे पहले हमें पर ऑपक्स की तरफ से पहले हमस देखने मिलता है वैसे इस काफी बलकी प्रजेक्टर है ए कर एंद ऐसी वेट होगा और उससी के साथ यहां पर अपको बुचछ पार कोड्स भी देखने मिलते है तो यहां पे उन्होंने फुल साइज HDMI केबल, एक पार कॉर्ड और एक रिमोट कंट्रोल प्रवाइड किया है So basically guys, box के अंदर आपको यही सारी चीज़े देखने मिलते हैं अच्छी बात यह है कि यहां पे उन्होंने backpack प्रवाइड किया है And yes, video को आगे continue करते हैं उससे पहले याप याप एप एजोईगी जे cinematic intro को And उससे भी पहले, अगर आप first time हो टाग unboxing channel पे तो क्या करे हो यार, जल्दी से जल्दी subscribe कीजिए And let's get started Namaskar दोस्तों, मेरे नाम है अभी और आप देख रहे हैं And guys, सबसे पहले हम बात करेंगे इस particular projector के build quality को लिगे तो यहाँ पे completely polycarbonate build के साथ आपको यह projector देखने मलता है जहाँ पे उन्होंने white matte finishing provide के है Side में यहाँ पे आपको grey color के grills देखने मलते है Heat dissipation के लिए and sound output के लिए And guys, projector के right hand side पे एक grill आपको देखने मलता है जैसे आप remove कर सकते हो And उसके अंदर आपको उसका actual speaker setup देखने मलता है And यहाँ पे projector के ऊपर की तरफ आपको Zebronics की branding देखने मलते है Dolby audio की badging भी उन्होंने provide के And नीची की तरफ यहाँ पे projector कंट्रोल करने के लिए आपको buttons देखने मलते है उसे की साथ एक power on button and back button Ports की अगर में बात करो तो यहाँ पे आपको 3.5 mm का jack 2 HDMI ports and 2 USB type A port And नीची की तरफ power in And यहाँ पे आप remote control की help से भी इसे operate कर सकते हो So उसके लिए आपको एक IR receiver भी उन्होंने provide किया है And अभी हम बात करेंगे main projection lens को लिखे So आगे की तरफ यहाँ पे वो actual lens आपको देखने मलती है And यहाँ पे जो इसका maximum projection size है ना वो आपको देखने मलता है 224 inches का Ideally guys यहाँ पे हमने 85 inch का projection किया था And इसकी जो brightness है ना बहुती बड़िया निकल कियाता है Brightness के अगर मैं बात कर रहा हूँ तो 6000 lumens की total brightness यहाँ पे निकल कियाता है So dark conditions में बहुती amazing यहाँ पे आपको footage visible हो जाएगा And थोड़ी बहुत light भी अगर background में turn on रहेगी ना फिर भी जो projection है ना बहुती clearly आपको visible हो जाता है So basically guys corporate meetings के अंदर आप definitely इस projector को use कर सकते हो And इस projector का जो native resolution है ना वो निकल कियाता है 1080p का So यहाँ पे जब भी आप content watch करोगा ना काफी high resolution में आपको content visible हो जाएगा So guys no doubt projection size हो गया, brightness हो गया यहाँ पर native resolution हो गया Performance इसकी बहुती amazing निकल कियाता है And यहाँ पे projection lens के side में आपको कुछ sensors देखने मिलेंगे Basically यह sensors है auto focusing के लिए So जब भी भी आप projector को power on करोगे ना यहाँ पे आप देख सकते हो काफी बढ़िया तरीके से यह auto focus यहाँ पे कर लेता है And plus यहाँ पे आपको auto keystone correction का भी option उन्होंने provide के है अगर आपको यहाँ पे manual focus adjustment करना है तो आप manually भी focus को adjust कर सकते हो remote control के help से Plus यहाँ पे आपको manual auto keystone correction का भी option उन्होंने provide के है जिसे आप access कर सकते हो settings में जाके And guys यहाँ पे settings में आपको zoom in, zoom out का भी feature उन्होंने provide के है तो आपके preference के हिसाप से, screen size के हिसाप से आप footage को zoom in या फिर zoom out कर सकते हो यहाँ पे आपको language and date settings भी देखने मिलते है And firmware को आप यहाँ पे upgrade भी कर सकते हो So guys अब तक तो मैं pros की बात कर रहा हूँ, अभी मैं cons की बात करता हूँ So यहाँ पे settings में आपको कोई भी brightness adjustment की setting देखने नहीं मिलते है But क्या यह वाकी में smart है, आइए जानते है तो यहाँ पे आपको Android projector OS 9.0 इसके अंतर देखने मिलता है तो यह जो projector है यह based है Android operating system 9 पे जहाँ पे आपको 1 GB का RAM देखने मिलता है And 32 GB का internal storage And यहाँ पे जो UI वाला part है वो completely different आपको देखने मिलता है Android TV OS के comparison में Android TV OS में आपको typical UI देखने मिलता है यहाँ पे आपको अलगी customized UI उन्होंने प्रोड़ किया है जहाँ पे आपको नीचे की तरफ कुछ pre-install applications देखने मिलता है उपर की तरफ यहाँ पे आपको suggested videos भी देखने मिलेंगे सारे apps का support आपको देखने मिलता है उसके लिए Zebronics ने उनका खुदका एक app store यहाँ पे प्रोड़ किया है जो basically AppTroid TV है यहाँ पे भी आपको different applications देखने मिलेंगे जिने आप download कर सकते हो यहाँ पे जो pre-install applications थे ना उसमें से Netflix वाले जो application था उसे हमने यहाँ पे open किया बहुत ही बढ़िया तरीके से app यहाँ पे open हो जाता है यहाँ पे Netflix guys remote control की help से operate नहीं हो रहा था उसे operate करने के लिए यहाँ पे हमने external mouse इसके साथ connect किया था and mouse की help से यहाँ पे हम Netflix को काफी easily use कर पा रहे थे and यहाँ पे Netflix पे आना आप high resolution content बहुत ही बढ़िया तरीके से watch कर सकते हो but guys remote से work नहीं करता है so app मेरे साब से इतना बढ़िया तरीके से optimize नहीं था so हम लोग गये play store पे play store से और एक Netflix application हमने यहाँ पे download किया and वो जो particular Netflix application नहीं open होती एक error showcase करता है कि भाई app यहाँ पे open नहीं हो सकता so guys यह मुझे एक drawback लगा कि भाई play store का भी support है but app नहीं चल रहा है similar guys prime videos को भी हाँ पे हमने turn on किया था जिसे हमने download किया था play store के helps है prime videos का यहाँ पे बहुत ही smoothly work कर रहा था but जैसी हम कोई भी video यहाँ पे open कर रहे था वो बोल रहा था कि यह HDMI cable है न आपकी TV की वो थोड़ी fix कीजिए so वो चीज मुझे यहाँ पे समझ नहीं आई क्योंकि एक projector है तो भाई कौंसी HDMI cable की यह बात कर रहा है so in short guys कुछ app work करते हैं कुछ app यहाँ पे properly work नहीं करते हैं Disney Hotstar guys यहाँ पे हमने download किया था and Disney Hotstar यहाँ पे बहुत ही amazingly work कर रहा था remote control की help से भी मैं इसे operate कर पा रहा था plus guys यहाँ पे आपको pre-install casting के applications देखने मलते हैं so यहाँ पे Android phone को हमने cast किया था Android phone यहाँ पे बहुत ही smoothly cast हो रहा था similarly guys आप iPhone को भी यहाँ पे cast कर सकते हो and iPhone की भी casting यहाँ पे बहुत ही smooth आपको देखने मिलेगी and yes guys जैसे मैंने आपको पहले ही बता है यहाँ पे Asphalt 8 जो game है उसे हमने download किया था and उसे खेलने के लिए आपको यहाँ पे Bluetooth gamepad इसके साथ connect करना है so यहाँ पे आपको Bluetooth version 5.1 उन्होंने provide किया है and Bluetooth gamepad को काफी easily आप connect कर सकते हो and यहाँ पे जो Asphalt 8 game बहुत ही smoothly work कर रहा था surprisingly guys 1 GB के RAM के साथ भी game यहाँ पे लाग नहीं हुआ so in short guys यहाँ पे आप बेसिक गेम सकते हो but सारे गेम का support आपको देखने नहीं मिलता है so guys overall sound output यहाँ पे बहुत ही बढ़िया निकल किया आता है लगबग मैं बोल सकतो 8 to 10 watts का speaker यहाँ पे उन्होंने provide किया so sound के मामले में बहुत ही बढ़िया है plus यहाँ पे आपको Dolby audio का support भी उन्होंने provide किया so अगर आप external sound bar यहाँ पे connect कर रहे हो with Dolby audio codec support तो definitely sound output यहाँ पे बहुत ही amazing आपको सुनने मिलेगा ARC है कै नहीं वो ही नहीं पता क्योंकि मेरे भी दिमाग में वो ही आया कि Dolby audio codec support है तो यह HDMI ARC है या नहीं but कहां पे भी website पे mention नहीं है कि ARC है या नहीं है so I don't know ARC है या नहीं additionally guys यहाँ पे हमने laptop भी connect किया था via HDMI and यहाँ पे हमें कोई भी as such lag मैसूस नहीं हुआ and guys इसका जो operating system है न Android operating system अगर आपको वो पसंद नहीं आता है तो आप external fire tv stick भी यहाँ पे connect कर सकते हो and fire tv stick यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से project हो रहा था कोई भी lag आपको but obvious fire tv stick में मैसूस नहीं होगा and guys connectivity wise यहाँ पे आपको dual man Wi-Fi support उन्होंने प्रोइड किया है जिसकी help से आपको decent upload and download speeds देखने मिलेंगे and यहाँ पे जो remote वाला पार्ट है वो भी काफी basic सा आपको देखने मिलता है कोई भी Bluetooth enabled remote control नहीं है इसके अंदर आपको you know Google assistant का support मिले ऐसा कोई remote control नहीं सिफ बेसिक है मतलब सारी चीज़े आप operate कर सकते हो focus adjust कर सकते हो volume up and down कर सकते हो so guys the biggest question 24,999 इसकी pricing है and क्या यह value for money है या नहीं है so guys अगर मैं प्रोस की बात कर रहा हूँ तो भाई projection size brightness सारी चीज़े मुझे बहुत ही जादा पसंद है built-in speaker भी बहुत ही amazing लगा but guys इसका जो operating system वाला पार्ट है जो इसे smart projector बनाता है वो इतना well refined मुझे नहीं लगा so मेरे हिसाब से अगर zebronics यहाँ पे you know update rollout करें जहाँ पे android 10 operating system आपको मिले tvOS जैसा सारी चीज़े work कर रही है तो definitely guys यह super duper value for money बन जाएगा क्योंकि main तो projection ही होता है कि कितना bright projection आपको देखने मिल रहा है वो भाई साब यह करता है but operating system इतना well optimized मुझे personally नहीं लगा but फिर भी guys अगर किसी को इससे check out करना है तो links आपको नीचे description box में मिल जाएंगी and yes guys यहाँ पे आपको view product का एक tab भी देखने मिलेगा जहां से आप products को explore करके purchase भी कर सकते हो तो ज़रू जाके check out कीजिए and guys बस यही ता आज का वीडियो I hope आपको वीडियो पसंद आगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो please इस वीडियो को like कीजिए और ऐसे ही tech related unboxing के लिए please subscribe पीजा मेरा चैनल को और दोस्तों और एक important बात please मेरा facebook page और instagram page भी like कीजिए तो दोस्तों अगरे वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद